इस टॉपिक के अंदर जैसा के हमने बहुत सक्सेस्फुली कम्प्लीट की हैं ड्रा मैनियों की डिफरेंट जो हमारे पास ड्रा के कमांड थी अब पास पर जाएंट तो अब हम बफर जाएंट पर जाएंट के अपने परोजेक्ट को जाकर स्टार्ट करें उसे पहले जो लिंक्ट चीजेशे हैं जो असे जिए जब कुछ हम ड्रा कर लेंगे तो उसके साथ अगर कुछ हमने मौडिफिकेशन करनी होंगी हैं कोछ चेंजेश करनी ही होती हैं तो वो कमांड जो हम पहले कंप्लीट कर लेते हैं ताके जब हम अपने प्रोजेक्ट पर पहुंचें तो पर्पस में लिए यह है कि हमारी ग्रिप उसके उपर बहुत अच्छी हो चुकी होगी तो फिर हमारे लिए बहुत एजी होगा उस स् और वन अफ दी अडवांटेज हमने का था जब स्टार्ट में भी था केड की जब हमें जितनी टूल ज्यादा आइडिया हो जाएंगी जितनी टूल ज्यादा आएंगी एग्जेक्यूट करना उतना ही हमारे लिए और एक चीज़ आपने जहन में आप अभी से बिठा लें क हर कमांड जो केड केंदर हम कर रहे हैं या मुझूद है जो मिली हम ते एक्जे़ क्यूट भी कर रहे हैं रन भी एक्सिंवार टूल प्ले करेंगी यांई यहेञां की तो आपको इसका मदलब है कहर कमांड को देखने की जुरूरत है। और यह जो हम command कर रहे हैं यह हमारी bridge का role play करेंगी हमारे project के दर्मियान और हमारे draw menu जो हम कर रहे हैं तो यह यह हमारी चीज़ इसको efficient कर देंगी तो इस topic के अंदर जिस specific हम command की बात कर रहे हैं paste command this is very well known command in every software वर्ड यूज़ करते हैं आप Excel यूज़ कोई भी software हो copy paste एक common चीज़ है बट इस paste के साथ हम associated कुछ और चीज़ें भी देखेंगे जिस तरह for example हम कहेंगे paste as original coordinates paste to original coordinates यह एक software है अभी कि हम बहुत focused move कर रहे हैं हमारा एकी software है लेकिन अगर आपका कभी कोई वास्ता पढ़े जिन्दगी में ArcGIS या कोई special ऐसा software जिसके latitude जिसे हम कहते हैं ArcGS में किया होता है वहाँ आप के हर point के x y coordinates मौझूद होते हैं जिसको latitude लाओ초 Bart which means is moment के वहाँ आप के memorized pin लेके हैं काड के अदर और और ओर कीजिन्ग कोई करना चाहरे हैं या आप कीजिन्गा के छाबर्ध करके किसी दूसरी अदूसरी o जो coordinates x, y यहां हैं वो ही coordinates जाके दूसरी file में हो वो भी हो सकता है फिर हमने जिस तरह last topic में text file को import किया था हमने notepad file इसी तरह for example हमारे पस को data है जो के tabular form में है एकसल में मौजूद है और उसको हम direct ले कराना चाहते हैं और हम paste करना चाहते हैं तो उसको कैसे करते हैं तो इस त topic के अंदर अभी जैसा के हमने start में explain किया है हम आरे पास यह हमारी drawing है जो के हमने boundary and region command जिस पे हम work कर रहे हैं यह हमने फोल्डर में save की हुई है हम paste command को execute करने जा रहे हैं जैसा के नाम से ही familiar है के paste के लिए हमें copy करना जरूरी होता है और copy होने के लिए object का यहां पे screen पर होन बहुत जरूरी होगा it means के हमें कोई object start में लाजमी अपनी screen के ऊपर बनाना होगा और उसके बाद हम उस object के अंदर जो है वो check करेंगे किस तरह हम उसको copy करेंगे और हम किस तरह उसको जाकर paste करते हैं तो इसके लिए हम कोई भी object for example मैं अभी for the time being एक simple एक rectangle हम ड्रॉा कर ले मौजूद है और जो आप तक्रीबन more or less हर software में करते हैं although यहां पे भी options are there but I would suggest you yes यहां से भी आप इसको check कर सकते हैं यह copy की option मौजूद है और आपके पास जो है वो यहां से अगर आप जाएंगे तो paste की option मौजूद है तो एक तो simplest way जो हमारा है जो हमें पता होना चाहिए अगर हम modify में से copy करें और हम जाके इसको edit में से paste कर दें तो हम वो भी कर सकते हैं again if I copy this from and specify based point and then we can we can paste it anywhere और हम जहां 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 इसको चाह रहे हैं हम paste कर सकते हैं but simplest way है that is जो हम हर software में करते हैं कि आपने select किया है control c copy and then control V अब आप control V करते जहां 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 आप इसको paste करना चाह रहे हैं आप चाहें तो आप उसके direct coordinates भी specify कर सकते हैं but अगर आप चाहें तो आप control V प्रेस करें तो यह this is a simplest way जो आप अपनी नोट बुक बना रहे हैं साथ साथ शॉर्ट कीज की जो के download section में भी again मैं बता रहूं available होगी वहां पे कुछ additional आपके पास ऐसी शॉर्ट कीज भी मौजूद होंगी जो आप दुबारा खुद से use कर सकते हैं जो यहां use नही हुई but control C is for copy and control V is for paste तो आप simply screen के ओपर कहीं से भी जिस object को आप चा रहे हैं इन दो को चा रहे हैं तो हम control C करेंगे और हम control V करेंगे तो यह हमारे पास जो है वो अच्छा यहां तक यह बात तो बहुत ही असान तरीन हमारे पास जो है वो method था अब हम ने concept पढ़ा है block का इसके तर एक line भी हम ल draw कर लेते हैं ताके हमारे लिए जो है वो असानी हो जाए एक circle भी draw यह हमारे पास कोई object है हम suppose position में भी काम कर रहे हैं कि यह हमारे पास इस time जो है एक circle है एक line है और एक rectangle है अब एक तो था simple copy paste अब अगर हम इसको copy and paste as block करना चाहें तो yes options are there हम इसको as a block भी paste कर सकते हैं और फिर हम उस block के अंदर जो तब्दीली करेंगे वो जहां-जहां भी copy paste होगा वो खुद बखुद उन changes को accommodate कर लेगा कैसे क्या करना है हमने वही एक तो method simplest copy का तो वही एक ही तरीका है control c और अब paste करने के लिए पहले हम control v करते थे अब अगर हमने इसको paste as block करना है ताके हम यह अब आरे यह block बन जाए खुद बखुद तो then हम करेंगे control shift v तो control v से हम shift का button भी साथ प्रेस करके रखेंगे तो फिर यह block paste हो जागी खुद बखुद बखुद बन जाएगा मैं बनाना नहीं पड़ेगा इसके बाद हम इस block को जहां-जहां वह जिस तरह हमने एक lecture भी किया object जो है यह एक block बन चुका है एकशली block हमारा बन चुका है तो अब अगर हम इसको कहीं एक दफ़ा और paste कर लेते हैं तो हमने method देखा हुआ है insert का उससे हम करते हैं इसको I enter यह हमने block के अंदर किया था यह हमारा block का उसने खुद से एक नाम suppose कर दिया है जिसके मेंदर dollar का sign C3BF 5F कुछ नाम भी है जो वर्टसवावर तो इसको हम यहां पर paste कर लेते हैं एकशली किया कि हमने यह हमारा source object था इसको हमने copy किया and then paste as block किया control shift V से और इस block को हमने फर्दर copy किया अब अगर आपको याद हो तो हमारे पास एक command थी block editor की जो कि हमने यह आपकी चलें revision भी स किस हद तक आप गाती हैं तो block editor की option थी हमारे पास हम जो है वो इसको block BE edit कर लेते हैं और यह हमारे पास drawing है हमारी this one यह हमारे पास exactly यह drawing है इसको okay करते हैं तो जैसी हम okay करेंगे तो यह हमारे पास block editor on हो गया था अब इसकदर हम को changes करते हैं let's see कि किया यह changes इस circle को यहां ले जाते हैं so let's see कि क्या यह accept करता है हमारी changes यह नहीं अब close block editor करते हैं changes को हम yes करते हैं तो अब अगर आप note करें तो exactly जहां हमने उसकोपी किया था उसने वो changes as it is accept कर ली है यह वो changes जो इधर की हैं वो तबदीलियां यहां भी होगई है तो जो तबदीलियां हम चाह रहे थे यह method है हमारे पास paste as block करने का का अगर कभी हमें यह वाला option करना पड़ जाए अब हमारे पास third जो बहुत important paste की option मौझूद है that is paste as block की option हमने अलड़ी कर ली है यहां से भी कर सकते हैं और हमने जो है वो वहां से भी operate कर ली है अब हमारे पास option है paste special की option है बहुत ही important हमारी जो है यह option है paste special and then हम paste जो है वो two original coordinates भी कर लेंगे paste special क्या करता है यह हम जो है वो note कर लेते हैं अब हम एक काम करते हैं कि हमारे पास जो excel की file मौझूद है यहां पर हमारी folder D जो disk है उसी के अंदर हम इसे study वाली डिस्क बें autocad file यह हमारे पास एक autocad course और इसमें यह कुछ नाम है और उनके against उनके registration numbers है so let's see के हम अगर इसको यहां से copy करें copy कर लेते हैं अब हम करके आ रहे हैं यह Excel है आप तकरीबन काफी लोग वेल अवेर होंगे नहीं है तो यह Microsoft Office के अंदर हम वर्क करते हैं अगर तो यह आपको कहीं जरूरत पढ़ सकती है तो तैन आपको एक idea होना चाहिए किस तरह आप यहां से एक चीज़ copy होगी हमारी जब भी copy होते है तो यह सिंबल जिस तरह आपके सामने नजर आ रहा है और अब यहां से हम इसको CAD में जाते हैं और CAD में जाके हम इसको करते हैं edit के अंदर से paste special अब जैसे हम paste special की बात करते हैं तो यहां पर हमारे पास options आ रहे हैं कि हमने bitmap यह bitmap जो है यह picture होती है in fact हमारी तो और मारे पास excel worksheet की option भी है तो हम paste करना चाहरे है लिंक नहीं लिंक भी हम paste कर सकते हैं आपका वो बता देगा कि यह कहां फाइल है हम इसको bitmap के तौर पे जो है वो let's see हम okay बटन प्रेस करते हैं और इसको यहां हम रख लेते हैं तो यह अब हमारे पास table जो है एक image form में है लेकिन image form के अदर आप editing नहीं कर सकते हैं यह जस्ट आप इसको पिक्चर की form में देख सकते हैं मैं दोबारा quickly repeat कर रहा हूं यह हमने यहां से copy की है simple और हमने सिर्फ simply edit के अदर जाके paste special के अदर के option bitmap के option को pick किया है और हमने इसे कर दिया अब आप नोट करें अगर आप तो हमारे पास easily जो है आप इनके नाम देख सकते हैं अब हमारे पास एक और option भी है यहां से edit and then paste special और यहां पे हमने as a microsoft इसके बाद हमारे पास autocad entities है picture enhanced format है picture का text की format भी है so let's see text में हम करके देखते हैं वहां पे क्या करता है so यह हमारे पास text का option भी है अब इसमें जो benefit हमें यह होगा कि हम edit कर सकते हैं इस text को easily यह exactly वही multi line text बन गया है जो हम already कर चुके हैं इसको आप असानी के साथ तो यह हमारे पास paste हमने ब्लॉक भी कर लिया और हमने paste special भी देख लिया कि हम cat's लेकर आ रहे हैं हम उसको work sheet की form में उसको picture की form में और आप text की form का benefit भी देख लिया कि आप इसके अंदर edit कर सकते हैं अब हम last जो है वो इसकी command करते हैं और फिर हम lecture को conclude करेंगे कि suppose अगर यह अब इसकी इस time जो है यह जो इस position पे है इसकी कोई x position भी होगी कोई y position भी होगी क्योंकि यह अगर आप note किया होगा जो हमर यूसिय कर लें और हम एक नई drawing open कर लेते हैं support नई drawing जब भी आपने किसी भी software में open करनी हो तो आप control N प्रेस कर दें तो खुद बखुद एक नई drawing open हो जाती है यह as it is रहेगी तो मैं control N का button प्रेस करता हूं और मेरे पास as it is एक नई drawing हम open करने की तरफ बढ़ते हैं ताके हम वहां पे इस command तो यह हमारे पास एक नई drawing open हो गई है और इसका मैं यहां से grid को off करता हूं और अब मैं जाके यहां पे paste to original coordinates कर देता हूं और मैं अब यहां पर यह हमारे पास जो है file आ चुकी है इसको z enter a enter करेंगे हम यह z enter e enter कर लें अब और यहां पे pen command को भी use कर सकते हैं इसको हमारी उसकी है जो हमने जिस file से copy की है इसके लिए हम यहां पे ID यह हमारी command है आप नोट कर लें ID यह शॉट की है यह हम ID क्या करती है आप इस ID क्मांड को करने के बाद आप किसी object के किसी भी corner पे click करेंगे तो वहां पे आपको XY position clear बता देगा तो मैं इसे enter करता हूं और मैं इसका point यह वाला click करता हूं अगर आप नोट करें तो यहां पे अभी X जो है that is 35.1218 यह पिलकुल आप नीचे देखें यहां पे X के coordinates आ रहे है 35.12.18 अब quickly हम इसको जाके हमारी जो दूसरी drawing है जिसके अदर हमने work किया था जहां से हमने copy किया था तो यहां पे हमने ID की command हम दोबारा अगर लगा लें तो हम नोट करें तो यह हमारे पास जो हैं screen coordinates यह हमारे पास आ रहे हैं 2 feet and 11 inches अब आपने एक difference देखा होगा और यह difference by chance आगे है और यह आपके साथ भी आ सकता है problem क्या हो सकती है यहां पे अगर आप देखें तो इसके साथ symbol आ रहा है feet और inches का ले उसी ड्राइंग में यही से चले जाते हैं वापस और हम जाकर उसके unit सेट कर लेते हैं और unit जैसे हमने set करेंगे यहां से architectural हम कर लेते हैं थोड़ देर पहले मैंने किये भी हैं और अब हम इसको operate अगर करें हमने unit सेट करने के बाद ID और अब हम लेट सी तो अब आप देखे इसके अंदर हमने control C, control V फिर हमने copy as block देन हमने एक Excel फाइल को लेकर आए और finally हमने check किया किस तरह जो है वो original coordinates के अंदर किसी चीज़ को paste कर सकते हैं तो अभी हमने paste कमांड के अंदर operate करके देखा है और हमने options देखे हैं किस तरह हम इस कमांड को इस्तबाल करते हुए block को paste कर सकते हैं या किस तरह हम इस command के साथ work करते हुए coordinates के साथ exact और किस तरह Excel की sheet को हम लेकर आ सकते हैं इस command के अंदर है होप के इस command के साथ हमारी speed हमारी pace में इदाफ़ा होगा ताके जब हम आगे जाके किसी projects पे work करने लगें तो हमारे लिए project पे work करना आसान हो जाए